हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का shiksha4naukari में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं utet uttarakhand 2022 के लिए मैराथन क्वेश्चन को लेके आए हैं। मैराथन वीडियो है जिसमें आज हम लोग सोशल स्टडीज़ के क्वेश्चंस को डील करने वाले हैं। यहाँ पर एसएसटी की मैराथन रहेगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है। आप सभी लोगों के कॉमेंट पर मैं ये वीडियो लेके आ रहा हूँ। एसएसटी की जो मैराथन, इससे काफ़ी सारी प्रैक्टिस हो जाएगी आपके। इसमें कॉन्टेंट वाले पार्ट बहुत इसमें इंक्लूड किया है, कॉन्टेंट वाले क्वेश्चन को इंक्लूड किया है यहाँ पर मैंने। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की अपनी वीडियो। टेलीग्राम पर जरूर कनेक्ट कर लेना shiksha4naukari को, और वेब यूआरएल पे भी फॉलो कर सकते हैं shiksha4naukari को। यहाँ पर सारे आपको नोट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ मैं क्वेश्चन भी अपलोड करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि साथ साथ वीडियो भी बन रही है तो इसलिए थोड़ा सा डिले हो रहा है क्वेश्चन को अपलोड करने में। स्टार्ट करते हैं फिर आज की अपनी वीडियो, लास्ट तक देखना। आप ही लोगों के लिए वीडियो बनाई है मैंने एसएसटी की, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाए। जो लोग भी एसएसटी वाले, साइंस की वीडियो भी मैं इसके बाद अपलोड करने वाला हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। क्वेश्चन नंबर वन बोलता है, गांधी जी ने किसके विरोध करने हेतु 1919 में सत्याग्रह प्रारंभ किया था? ऑप्शन नंबर ए नमक कानून, रोलेट एक्ट या फिर 1909 का अधिनियम, जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो गांधी जी ने किसका विरोध करने के लिए 1919 में सत्याग्रह को प्रारंभ किया था? राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। तो जो रोलेट एक्ट था वो स्टार्ट किया गया था गांधी जी के द्वारा 1919 में, जो है सत्याग्रह प्रारंभ किया था इन्होंने रोलेट एक्ट को एबोलिश करने के लिए, यानी कि रोलेट एक्ट को ख़त्म करने के लिए। बात क्लियर हो गई, और इसी वजह से इनका सत्याग्रह आरंभ हुआ था। तो option number B is the right answer. Next बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू के साथ में। क्वेश्चन टू हिस्ट्री का क्वेश्चन है भाई। शाहजहाँ द्वारा कौन सी प्रसिद्ध मस्जिद बनवाई गई थी? बढ़िया क्वेश्चन है यार, देखो इजी भी है लेकिन कई बार गलत हो जाता है। जामा मस्जिद, फैजल मस्जिद, बाबरी मस्जिद या फिर गद्दाफी मस्जिद। तो शाहजहाँ द्वारा भाई ऑप्शन नंबर ए जामा मस्जिद बनवाई गई थी। और जामा मस्जिद आपको पता है कहाँ पर है? दिल्ली में है। दिल्ली में ये सिचुएटेड है जामा मस्जिद, और one of the largest, one of the largest mosque, largest mosque in India. ठीक है भाई, तो ये हुई बात जामा मस्जिद के बारे में। और ये किसने बनवाई थी? शाहजहाँ ने बनवाई थी। शाहजहाँ को देखो एक चीज़ ध्यान रखना, आर्किटेक्चर में शाहजहाँ का नाम कई जगह पर आता है। इन्होंने काफ़ी वर्ल्ड लेवल के जो आर्किटेक्चर है अपने टाइम पर बनवाए हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के साथ। सामान्यतः किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है? भाई किन्होंने भारतीयों को पुनर्जागरण का मतलब दोबारा से री एस्टैब्लिश करने का काम किया? रविन्द्रनाथ ठाकुर थे, राजा राम मोहन राय, महात्मा फूले, एम जे रानाडे। तो कौन थे ऐसे जिन्होंने भाई दोबारा से पुनर्जागरण किया है? बढ़िया क्वेश्चन है भाई, एसएसटी में कई बार रिपीट भी होता है ये क्वेश्चन, रिपीट नहीं होता तो इनके नाम से पूछा जाता है क्वेश्चन बार बार। तो option number B is the right answer. ये थे भाई राजा राम मोहन राय, आप सभी लोग इनको जानते हैं। और इनसे रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये किस चीज़ के फाउंडर थे, यहाँ से ये क्वेश्चन पूछा जाता है राजा राम मोहन राय के बारे में कि ये फाउंडर कौन से समाज के थे भाई। तो ये फाउंडर थे आर्य समाज, नहीं यार अंतिम्या समाज, अंत्या अंत्या समाज, ठीक है, ये जो है देखो फाउंडर थे राजा राम मोहन रॉय, फाउंडर थे ब्रह्म समाज के थे भाई, ब्रह्म समाज के थे। ये इसको काटो, ब्रह्म समाज, इसको नोट डाउन कर लेना, I hope आप लोगों को पता भी होगा। राजा राम मोहन राय, इन्होंने फाउंडेशन करी थी ब्रह्म समाज की और इन्होंने एक बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेशन किया था, यानी कि इनका जो रोल है इंडियन सोसाइटी में, भारत की जो सोसाइटी है समाज में, इन उसमें इनका बहुत एक सक्रिय रोल है उसको सुधारने के लिए, क्योंकि भारतीय समाज में काफ़ी कुप्रथाएँ चलती थी उस समय पर, काफ़ी सारी इविल्स चलती थी, जिसमें जिसको राजा राम मोहन रॉय ने जब आए थे ये लोग तो इन्होंने भारतीय पुनर्जागरण का जनक इसीलिए माना जाता है क्योंकि इन्होंने जो समाज में कुरीतियाँ चल रही थी उसको फिनिश किया, जिसमें से सबसे बड़ी एक जो प्रथा चलती चली आ रही थी इसको बोलते हैं सती प्रथा को इन्होंने एबोलिश किया है, ठीक है। और बहुत बहुत सारी हैं इस तरीके की प्रथाएं, लेकिन इनमें से एक है सती प्रथा जिसको राजा राम मोहन राय ने ख़त्म किया, ब्रह्म समाज के ये संस्थापक थे, ठीक है भाई। तो बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर बी के साथ। थर्ड का right answer option number B है, भारतीय पुनर्जागरण के जनक राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के साथ। औरंगजेब किसका पुत्र था? आसान सा क्वेश्चन है, बिंबिसार, अजातशत्रु, शाहजहां या फिर बिंदुसार। तो देखो यहाँ पर आराम से आंसर कर सकते हो, ऑप्शन को एलिमिनेट करना आना चाहिए आपको, तो बहुत अगर आता है तो सही है, नहीं आता है तो ऑप्शन एलिमिनेट करके भी कर सकते हो। Option number C is the right answer. Shahjahan का पुत्र था औरंगजेब, किसका पुत्र था भाई? शाहजहां का पुत्र था। और ये कब बॉर्न हुआ था? 1618 में बॉर्न हुआ था। इसका जो बर्थ प्लेस था वो क्या है भाई? गुजरात इसका बर्थ प्लेस है 1618 में। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट बढ़ेंगे भाई क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ में। भारतीय क्रांति की माता के रूप में किसे जाना जाता है? यानी कि मदर ऑफ इंडियन फ्रीडम, यानी कि जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स जब स्टार्ट हुई थी, स्ट्रगल स्टार्ट हुई थी, तो इसमें एक जो दर्जा दिया गया था फीमेल के लिए, तो उसमें किसको दिया गया था, यानी कि किसको माना जाता है कि किसने स्टार्ट किया भारतीय क्रांति? झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने, भीकाजी रुस्तम कामा ने, एनी बेसेंट ने या फिर सरोजनी नायडू ने। देखो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, भारतीय क्रांति की माता भीकाजी रुस्तम कामा को माना गया है। क्लियर हो गई बात। और ये क्या है भाई, इन बहुत ज़्यादा साहसी महिला थी ये, और आज़ादी के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट थी, मतलब इनके अंदर में जो है एक ऐसी भावना थी कि नहीं देश को आज़ाद कराना है, और इनमें इनकी जो हिम्मत है और आज़ादी की जो देश भावना इनके अंदर थी, उसी वजह से इनको भारतीय क्रांति की माता, मदर ऑफ इंडियन स्ट्रगल या इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल इन्हीं को कहा जाता है, ठीक है। और इसके बाद अगर मैं बात करूं कि भारतीय क्रांति यानी कि इंडियन रिवोल्यूशन जो आया था, इसके अपोजिट क्वेश्चन आता है हमारे पास कि father of father of Indian revolution कौन कौन है। यहाँ पर हमने मदर पूछ लिया, लेकिन इसके साथ साथ क्वेश्चन भी आ सकता है कि फादर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन कौन है, तो ये आपको पता होना चाहिए। राइट आंसर है आपका लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक जो हैं फादर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन कहलाए जाते हैं, मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन कहलाई जाती हैं भीकाजी रुस्तम। भाई अपने साहस के लिए, अदम्य साहस के लिए और अपने पैशन के लिए, आज़ादी के पैशन के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थी, इसीलिए इनको ये उपाधि मिली और इन्होंने काफ़ी बड़ा रोल निभाया। ऐसा ही नहीं, इन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे काम किए हैं जिसकी वजह से हम लोग फ्रीडम ले सकें अंग्रेज़ों से। क्वेश्चन नंबर आता है सिक्स, राजा राम मोहन रॉय किसके संस्थापक थे? ठीक है, देखो क्वेश्चन आ गया है दोबारा से। आर्य समाज के थे, ब्रह्म समाज के थे, कृष्ण मिशन के थे या फिर प्रार्थना समाज के थे। ऊपर मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है भाई। ये सोसाइटीज़ वाले जो क्वेश्चन है ना, जिसमें किसने किस कौन से समाज की स्थापना करी है, ये क्वेश्चन जो है एसएसटी में कई बार पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा लो तो उसमें भी पूछे गए हैं कई बार। तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना करी थी और ये करी थी इन्होंने अगस्त बीस को, अगस्त बीस एटीन ट्वेंटी एट। ये भी नोट डाउन कर लेना, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को यहाँ प्रोवाइड करा रहा हूँ कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी, 20 अगस्त 1828 को हुई थी। किसके द्वारा हुई थी? राजा राम मोहन रॉय के द्वारा हुई थी। और ब्रह्म समाज क्या है भाई, कहाँ पर स्टैब्लिश हुआ था सबसे पहले, कहाँ पर ये स्टार्ट हुई थी? कैलकाटा में हुई। इसकी जो पहली कॉन्फ्रेंस थी वो कैलकाटा में, कैलकाटा में इन्होंने स्टार्ट करी थी। बात क्लियर हो गई, काफ़ी सारी चीज़ें कवर अप हो गई। नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर आएगा हमारे पास सेवन, चार मीनार। चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? हुमायूं ने कराया था, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने कराया था, अशोक ने कराया था या फिर नरसिंह ने कराया था। चार मीनार क्या है? मॉस्क ही है एक तरीके से, और ये कहाँ पर सिचुएटेड है? हैदराबाद, हैदराबाद तेलंगाना में जो है ये सिचुएटेड है। आप सभी लोगों को पता है इसके बारे में, नहीं पता तो मैं बता ही रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए राइट आंसर हमारे पास है ऑप्शन नंबर बी। किसने बनवाया था इसका निर्माण, किसने करवाया था? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने इसका निर्माण करवाया था। क्लियर हो गई बात। और ये कब बनी है भाई? ये बनी है पंद्रह सौ इक्यानवे में, ठीक। और जो रूलर थे उस समय पर, जो फिफ्थ रूलर थे कुतुब शाह डायनेस्टी के, fifth ruler, fifth ruler of Qutb Shah dynasty, ठीक है। तो इस डायनेस्टी के जो पांचवें सम्राट थे वो, उनका नाम क्या था? मोहम्मद कुली कुतुब शाह। उन्होंने पंद्रह सौ इक्यानवे में चार मीनार का निर्माण कराया था, हैदराबाद तेलंगाना। बात क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आएगा हमारे पास एट। एट क्वेश्चन है, नूर जहां किस मुगल शासक की पुत्री थी? जो नूर जहां थी वो किस मुगल शासक की पुत्री थी, ये आपको बताना है। Option are Babur, B Akbar, C Shahjahan या फिर डी जहांगीर। तो नूर जहां किस मुगल शासक की थी भाई? तो ये थी जहांगीर की पुत्री थी। मुगल शासक जहांगीर की पुत्री का नाम क्या था? नूर जहां था। तो अच्छा क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लेना। Next question number nine, Bharat important, पहले इंपॉर्टेंट कर देता हूँ मैं। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का सीमांकन किसके द्वारा किया गया था? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है भाई। यानी कि जब जो एलओसी है, लाइन ऑफ कंट्रोल है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो इसका जो सीमांकन था कि ये जो एलओसी थी ये किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा, सर सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा या फिर स्टैफोर्ड क्रिप्स के द्वारा, लॉरेंस के द्वारा। तो अच्छा और बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये किया गया था भैया option number B, sir Cyril Radcliffe के द्वारा ही किया गया था ये। बात क्लियर हो गई, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट पढ़ेंगे भाई क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन के साथ में। अब क्वेश्चन टेन आता है भाई, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कितने समय तक कार्य कर सकता है? उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कितने टाइम तक, यानी कि जब राष्ट्रपति नहीं होता देश का, किसी वजह से जो राष्ट्रपति के जो प्लेस है वो एम्प्टी है, खाली है, तो उसको फिल करने के लिए भाई आपको पता है वाइस प्रेसिडेंट होता है, और वाइस प्रेसिडेंट राष्ट्रपति के पोस्ट के कितने समय तक, ऐसा तो नहीं है कि भाई लंबे समय अंतराल तक काम करेगा, एक लिमिटेशन होती है, तीन माह, पाँच माह, एक वर्ष या फिर छः, सिक्स मंथ। तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर टेन के लिए राइट आंसर है हमारे पास option number D is the right answer. तो ये हमारा सिक्स मंथ तक, सिक्स मंथ तक काम करता है भैया ये। बात क्लियर हो गई। आ, कितने समय तक? टेन सिक्स मंथ तक बात करेगा। और कितनी बार भी पुनर्निर्वाचित किया जा सकता है। जो वाइस प्रेसिडेंट है उसको देखो सिक्स मंथ तक काम करेगा, उसको दोबारा से आप उसको री कर सकते हो, री इस्टेब्लिश यानी कि दोबारा से री इलेक्ट कर सकते हो, पुनर्निर्वाचित कर सकते हो उनको। तो option number D is the right answer. Next आएगा क्वेश्चन इलेवन, किस संशोधन अधिनियम से मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पॉलिटी का क्वेश्चन है भैया कि कौन से संशोधन अधिनियम से मतदान यानी कि वोट करने की जो आयु थी पहले कितनी थी, 21 थी, उससे घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तो ये बयालीसवां था, 44 था, बावनवा था या इकसठवां था, कौन सा ऐसा अधिनियम था? तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, ये था हमारे पास इकसठवां संशोधन अधिनियम था जो 1988 में 1988 में आया था, इकसठवां सिक्सटी वन, इकसठवां जो अधिनियम था। और ये अनुच्छेद आर्टिकल 326, आर्टिकल इसका आर्टिकल भी पूछ सकता है, तो ये आर्टिकल, आर्टिकल 326, ठीक है। और इसमें क्या था, लोक लोकसभा चुनाव और जो राज्य के विधानसभा चुनाव होते हैं उसमें जो है मतदान की आयु घटाकर 21 से 18 वर्ष कर दी गई थी। इकसठवां संशोधन अधिनियम 1988 में हुआ था और आर्टिकल 326। बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12। I hope आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। वीडियो पसंद आ रही है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। आप लोगों को कहना पड़ता है क्योंकि कहने से ही आप में से बहुत सारे लोग फिर भी नहीं करते हैं, लेकिन इतना सपोर्ट आप कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों के लिए आने वाली हैं और आपके लिए ही सारी चीज़ें चल रही हैं। तो कौन सी समिति मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं। न्यायमूर्ति वर्मा समिति, अशोक मेहता समिति, मंडल समिति या फिर सरकारिया समिति। तो भाई यहाँ पर राइट आंसर रहेगा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 12 पर हम पहुँच चुके हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका अभिष्ट उत्तर रहेगा। ए क्या है? न्यायमूर्ति वर्मा समिति जो है ये क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। ये है भाई देखो मौलिक मौलिक कर्तव्यों से जो संबंधित कमेटी थी तो वो थी न्यायमूर्ति वर्मा समिति। और ये न्यायमूर्ति वर्मा समिति कौन कौन थे भाई ये? भाई ये न्यायमूर्ति का मतलब जज थे ये, उस समय। तो ये जगदीश, देखो देख लेते हैं इनको, जगदीश शरण वर्मा, ठीक है, इन्हीं के नाम पर ये, और ये क्या थे, बाद में जाकर जो है न्यायमूर्ति बने ये। तो ये पहले क्या थे, इसके अध्यक्ष थे, इस समिति के अध्यक्ष थे, और बाद में जाकर ये सत्ताईसवें सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश बने। बात क्लियर हो गई। सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश बने जगदीश शरण वर्मा, और न्यायमूर्ति इसीलिए वर्मा समिति के नाम से ये प्रसिद्ध हुई। और ये इसके सब पहले क्या थे, अध्यक्ष थे, और बाद में सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश बने। तो option number A is the right answer. Next question number आएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। मंत्रिपरिषद की सामूहिक रूप से डैश के लिए जवाबदेही होती है। जो मंत्रिपरिषद होता है उसकी सामूहिक रूप से जवाबदेही होती है, किसके प्रति होती है, राज्य परिषद के, लोकसभा के, प्रधानमंत्री के या फिर राष्ट्रपति के। तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए ऑप्शन नंबर बी रहेगा हमारे पास। मंत्रिपरिषद की सामूहिक रूप से लोकसभा लोकसभा की जवाबदेही होती है। तो option number B is the right answer. ठीक है भाई, बात क्लियर हो रही है यहाँ पे। थर्टीन के लिए बी इसका राइट आंसर होगा। और ये कौन से आर्टिकल में निहित किया गया है, इसको आर्टिकल इसको आर्टिकल सेवेंटी थ्री थर्ड में इसको निहित किया गया है। बात क्लियर है। तो option number B is the right answer. Next आएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, सब पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राष्ट्रीय की या राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान कौन सा संविधान का अनुच्छेद स्वतः निलंबित हो जाता है? जब आपातकाल लगती है, इमरजेंसी लगती है, तो कौन सा अनुच्छेद जो है अपने आप ही खत्म हो जाता है? अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बीस या फिर अनुच्छेद उन्नीस। तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी फोर्टीन के लिए अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल आर्टिकल नाइनटीन जो है स्वतः ही खत्म हो जाता है जब आपातकाल लगता है, यानी कि इमरजेंसी की कंडीशन आती है। और इसके अंतर्गत क्या होते हैं भाई, इसके अंतर्गत जितने भी, अब आप कहोगे नाइनटीन के अंतर्गत क्या होता है जो ये खत्म हो जाता है, इसके अंदर मूलभूत मूल मूलभूत अधिकार जो है इसके अंतर्गत दिए गए हैं। स्वतंत्रता यानी कि right to freedom, right to fight नहीं है ये, राइट टू फ्रीडम का जो अधिकार है वो भी और राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान ख़त्म हो जाता है। और जितने भी हमारे फंडामेंटल यानी कि मूलभूत जो राइट्स हैं वो आर्टिकल नाइनटीन में आते हैं और ये इमरजेंसी के दौरान ख़त्म कर दिए जाते हैं। नेक्स्ट बढ़ाएंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सा अनुच्छेद राज्यसभा की सदस्यता सदस्य संख्या से संबंधित रखता है? कौन सा आर्टिकल ऐसा है जो राज्यसभा की सदस्य संख्या से संबंधित रखता है? अनुच्छेद पिचहत्तर, अनुच्छेद अस्सी, बासठ या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद अस्सी है भाई हमारे पास, जो क्या करता है, जो राज्यसभा की सदस्य संख्या से संबंधित रखता है कि कितनी संख्या होनी चाहिए मेंबर्स की। तो देखो जो मैक्सिमम मैक्सिमम नंबर्स होता है वो ढाई सौ, मैक्सिमम नंबर है ढाई सौ और बारह मेंबर्स जो होते हैं इसमें वो राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित किए जाते हैं, प्रेसिडेंट के द्वारा नामांकित किए जाते हैं। बात क्लियर हो गई। तो मैक्सिमम नंबर दो पचास और बारह जो है राष्ट्रपति के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। तो अनुच्छेद आर्टिकल अस्सी राज्यसभा के सदस्यों की संख्या से संबंधित है। Option number B is the right answer. Next बढ़ेंगे, क्वेश्चन आएगा हमारे पास सिक्सटीन, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह निर्णय किसके द्वारा किया जाता है?
ऑप्शन देख लेते हैं, वित्त मंत्री के द्वारा किया जाएगा, राष्ट्रपति या राज्यसभा अध्यक्ष के द्वारा या लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर के द्वारा, कि ये धन विधेयक है या धन विधेयक नहीं है, इसका राइट किसको दिया गया है ये हमें बताना है। तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर है। लोकसभा अध्यक्ष यानी कि जो स्पीकर होता है उसके द्वारा ही ये निर्णय लिया जाता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। इसका जो राइट है और इसका जो डिसीजन पावर है वो लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं, जो स्पीकर महोदय होते हैं, उनको ही ये राइट दिया जाता है। बात clear. Next question number 17, geography का क्वेश्चन आपका इंक्लूड हो गया, पॉलिटी के क्वेश्चन जा चुके हैं, ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ गया। पृथ्वी की परत डैश का संयोजन है, यानी कि जो अर्थ की जो लेयर है, जो अर्थ की लेयर है वो किस चीज़ से मिलकर बनी होती है, किस चीज़ का संयोजन है, कॉम्बिनेशन है, महाद्वीप का है, महासागर का है, या फिर अवसादी चट्टानों का है, रॉक्स यानी कि, ठीक है, या फिर दोनों ए और बी दोनों। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर 17 के लिए ऑप्शन नंबर डी रहेगा, ए और बी दोनों। ए क्या है, महासागर भी है इसमें, दूसरा महाद्वीप भी हैं। तो पृथ्वी की परत किस चीज़ का संयोजन है, महाद्वीप का भी कॉम्बिनेशन है, साथ साथ महासागर का भी कॉम्बिनेशन है, इसलिए हमने ऑप्शन नंबर डी को चूज़ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य यमुना नदी के ऊपर है? कौन सा ऐसा वन्य जीव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, अभ्यारण्य है जो यमुना नदी के ऊपर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, ओखला, ओखला बर्ड अभ्यारण्य यानी कि ओखला बर्ड सेंचुरी, नजफगढ़ नाला पक्षी अभ्यारण्य, भिंडवास वन, वन्य जीव अभ्यारण्य या फिर खपरवास वन्य जीव अभ्यारण्य। किसकी बात हुई है यहाँ पर? यमुना, यमुना नदी के ऊपर जो है भैया ओखला, ओखला यानी कि नोएडा, नोएडा में जो स्थित है, नोएडा में जो वाइल्ड लाइफ बर्ड सेंचुरी है वो ओखला पक्षी अभ्यारण्य जो है वो यमुना नदी के ऊपर ही है, यमुना नदी के किनारे पर ही स्थित है। क्लियर हो गई बात। और ये नोएडा में सिचुएटेड है और उसमें लगभग हमारे पास में 300 बर्ड्स की कैटेगरी है, 300 बर्ड्स स्पीसीज, कैटेगरी नहीं बोलते हैं इनको, स्पीसीज बोलते हैं, प्रजातियां हैं। तीन सौ, 300 जो बर्ड्स हैं उनकी प्रजातियां हमारे इस अभ्यारण्य में पाई जाती हैं, जो ओखला पक्षी अभ्यारण्य है और जो नोएडा यानी कि उत्तर प्रदेश में जो नोएडा लगता है उसमें है ये। क्लियर हो गई बात भाई। नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्वेश्चन आएगा हमारे पास नाइनटीन्थ क्वेश्चन पर हम डिस्कस करेंगे। भूमध्य क्षेत्रों में गहन वाष्पन के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? जो भूमध्य क्षेत्र होते हैं उसमें जो बहुत ज़्यादा वर्षा होती है उसमें उसका कारण क्या है? पर्वतीय, पर्वतीय वर्षा है वो, ऑप्शन नंबर बी चक्रवर्तीय वर्षा है, या फिर वाताग्र वर्षा है, या संवहनी वर्षा है। तो राइट आंसर है हमारे पास इस तरीके की वर्षा जो कहलाती है वो कन्वेक्शन यानी कि संवहनी वर्षा कहलाती है। Option number D is the right answer. Next question number लेके आएंगे हम 20 पर, उष्णकटिबंधीय घास का मैदान कौन सा है? Taiga, option are taiga, next savanna, या फिर पंपास या फिर प्रेरीज। तो राइट आंसर रहेगा उष्णकटिबंधीय घास का जो मैदान है वो कौन सा है? वो है savanna. B is the right answer. इसका आंसर बी रहेगा हमारे पास। सवाना जो ग्रासलैंड है कहाँ पर सिचुएटेड है, कहाँ पर स्थित है ये सवाना ग्रासलैंड? ये Africa, Africa not Africa, Africa में स्थित है ये। और ये कहाँ पर है भाई? देखो इसकी जो सिचुएशंस हैं या ये जहाँ पर स्थित है वो देखो इक्वेटर पे है, यानी कि tropic of Cancer, tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इनके बीच में ही ये स्थित है। ये ध्यान रखना, इनके सेंटर में ही है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में ही सवाना ग्रासलैंड है जो अफ्रीका में स्थित है। बात क्लियर है। और इसका जो ओ, चलो यार इतना काफ़ी है मेरे ख्याल से, इतना डिटेल काफ़ी है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन और भी ज़्यादा है हमारे पास में। भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? सबसे ऊंचा प्लेटू, सबसे हाईएस्ट प्लेटू कौन सा है? डेक्कन का पठार है या फिर सिगूर का पठार है हमारे पास में, या question number C, option C बोलता है लद्दाख का पठार है, या डी बोलता है इनमें से कोई नहीं। तो 21 के लिए हमारे पास राइट आंसर रहेगा भारत का सबसे ऊंचा प्लेटू है, option number C is the right answer. Ladakh का पठार जो है सबसे ऊंचा है। देखो क्वेश्चन में यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, यहाँ पर पूछा गया सबसे ऊंचा और एक सबसे बोलते हैं सबसे बड़ा पठार कौन सा है, सबसे बड़ा प्लेटू कौन सा है। अगर आपके पास सबसे बड़े प्लेटू की बात आती है तो आप डेक्कन के पठार के लिए आंसर करेंगे, और आपके पास अगर आता है क्वेश्चन सबसे ऊंचा कौन सा पठार है तो हमारे पास आता है लद्दाख का पठार। कहाँ पर स्थित है ये? जे एंड के में, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में लद्दाख का पठार है। और इसकी जो हाइट है, इसकी हाइट है मीन सी लेवल से 3000 मीटर है, और इसी को हम क्या बोलते हैं? तिब्बतन, तिब्बतन प्लेटू बोलते हैं इसी को ही। बात क्लियर हो गई। दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, जो लद्दाख का पठार है ये जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। दूसरा 3000 मीटर की ऊंचाई पर है ये, और तिब्बतन पठार के नाम से ये जाना जाता है। अगर आपसे पूछा जाए डेक्कन का पहाड़ यानी कि सबसे लार्जेस्ट पहाड़ पठार कौन सा है, प्लेटू कौन सा है, तो वो हो जाएगा हमारे पास Deccan plateau is the largest, ठीक है। और इसका जो एरिया है वो है five lakh, five lakh square kilometre का एरिया है जो डेक्कन का पठार है, इसीलिए लार्जेस्ट है। और हाईएस्ट कौन सा हुआ हमारे पास? लद्दाख का जो पठार है जे एंड के। क्लियर हो गई बात। और देखो भाई इसको दूसरे नाम से ही पूछ सकता है कि तिब्बतन प्लेटू कौन सा है, ऑप्शंस दे देगा, तो उसमें जो लद्दाख का पठार है उसी को हम तिब्बतन प्लेटू भी बोलते हैं। नेक्स्ट बोलते हैं क्वेश्चन नंबर 22, इनमें से किस टापू का नाम बदलकर अब्दुल कलाम टापू रख दिया गया था? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा टापू है उसका नाम अब्दुल कलाम टापू रख दिया गया था? पंबन टापू है, व्हीलर टापू है, श्रीहरिकोटा टापू है, या फिर रामेश्वरम टापू है। तो 22 के लिए हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो व्हीलर टापू है इसका नाम बदलकर अब्दुल कलाम टापू रख दिया गया था। ठीक है भाई, बात क्लियर हो रही है। और ये कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है भाई, coast of, coast of Orissa, ठीक है, यानी कि 150 किलोमीटर भुवनेश्वर से ये स्थित है व्हीलर टापू, जिसको किस नाम से जाना जाता है? अब्दुल कलाम टापू के नाम से जाना जाता है। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लेना। इस तरीके के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, तो ऐसे क्वेश्चन मिस नहीं करने हैं। क्वेश्चन नंबर 23, कौन सा महाद्वीप श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? ऑस्ट्रेलिया का महाद्वीप है ये, या फिर यूरोप का है, अंटार्कटिका का है, या फिर एशिया का है? तो वाइट वाइट श्वेत महाद्वीप के नाम से कौन सा महाद्वीप जाना जाता है? भाई ये जाना जाता है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। जो अंटार्कटिका है ये वाइट वाइट ओनली कॉन्टिनेंट है, केवल एक ही कॉन्टिनेंट है जो भैया ये वाइट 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 महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। और इसमें जाने वाले जो सबसे सबसे प्रथम व्यक्ति थी उनका नाम भी पूछ लिया जाता है कि उनका कौन सा नाम था कि भाई जो सबसे पहले इन्होंने जो रोनाल्ड आर्मस्ट्रॉन्ग हैं, जो रोनाल्ड आर्मस्ट्रॉन्ग जो हैं ये एक ऐसे पहले व्यक्ति थे जो भाई साउथ पोल जो होता है, जो साउथ पोल है अंटार्कटिका का, वहाँ तक होके आए थे। बस ये एक पहले व्यक्ति थे जिन्होंने टच किया था ये। तो option number C is the right answer. और अंटार्कटिका का जो ये महाद्वीप है ये 1820 में इसको डिस्कवर्ड किया गया था, इसकी खोज करी गई थी। तो आई होप काफ़ी इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आता है 24, पृथ्वी के ठोस हिस्से को क्या कहा जाता है? जो सॉलिड पार्ट होता है अर्थ का उसको क्या बोलते हैं? स्थल मंडल बोलते हैं, जल मंडल बोलते हैं, या फिर जीव मंडल बोलते हैं। जीव मंडल यानी कि बायो, बायोस्फेयर, बायोस्फेयर का मतलब क्या है? जीव मंडल। वायुमंडल बोलते हैं यानी कि एटमॉस्फेयर। ठीक है भाई, बात क्लियर। तो अब आपसे पूछा गया कि सबसे सॉलिड ठोस हिस्सा कौन सा है, तो option number A is the right answer. जो स्थल मंडल है वो सबसे ठोस हिस्सा है पृथ्वी का, जिसमें सारे ये माउंटेन्स वगैरह जो पाए जाते हैं, माउंटेन्स हो गया आपका, प्लेट प्लेन्स, प्लेन एरिया हो गया, तो द्वीप समूह, ये सारी चीज़ें स्थल मंडल में पाई जाती हैं। जलमंडल का आपको पता है, जिसमें सारा पानी वाला जो इलाका है पृथ्वी पर वो जलमंडल कहा जाता है, और जिसमें सारी हमारी गैसेज और एयर वाला सिस्टम है वो हमारा वाई एटमॉस्फेयर कहलाता है। जीव मंडल कहाँ पर है? जहाँ पर सारे जितने भी प्राणी रहते हैं वो बायोस्फेयर आपका कहलाता है। बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पर जो सबसे सॉलिड पार्ट है वो है हमारे पास स्थल मंडल, तो option number A is the right answer. तो ये थे भाई हमारे आज के मैराथन क्वेश्चन एसएसटी के लिए। आई होप आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इन क्वेश्चंस के साथ में। वीडियो पसंद आ गई तो पता है आप लोगों को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना है। और भी बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली है, साइंस पेपर टू के लिए वीडियो आने वाली है और सीडीपी के लिए भी अभी बहुत सारे आपके पास मैराथन क्लास आने वाली है, प्रैक्टिस क्लास रहेंगी ये आप लोगों के लिए, जिससे आपका बहुत अच्छे से रिवीजन होता रहे और आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। तो thank you for watching this video. Comment कर सकते हैं क्या आपको पसंद आया, और अगर आपको कोई डाउट है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching.